जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा a man spend 75% of his income, his income is increase by 20% and he increase his expenditure by 15%, his saving will then be increase by. यानी एग्जामिनर ने कहा कि भाई एक व्यक्ति है, यदि वो सौ रुपये कमाता है तो वो अपनी इनकम का 75% खर्च कर देता है, यानी सौ रुपये का पचहत्तर रुपये वो खर्च कर देगा, तो जो बचेगा उसके पास में वो कितना 25 रुपीज़ बचेगा। फिर एग्जामिनर कहता है कि यदि उसकी इनकम 20% बढ़ जाए, यानी इसकी इनकम 20% बढ़ेगी तो कितनी हो जाएगी, 120 रुपीज़ हो जाएगी। तो उसकी जो एक्सपेंडिचर कह रहा है वो एक्सपेंडिचर कह रहा है वो कि वो 15% बढ़ जाएगी, यानी 75 इंटू में 115 बाय में 100 करेंगे तो मुझे इसकी ये बढ़ी हुई एक्सपेंडिचर मिल जाएगी। तो पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, तो 45 और ये 3 डिवाइड करेंगे 4 से, तो चार अट्ठे बत्तीस, दो चार छः चौबीस, दो एक पॉइंट लाएंगे जीरो, तो ये 2 पर जाएगा 8 और ये 5, यानी कि 86.25 इसकी वैल्यू आएगी। आप सॉल्व करेंगे तो यही आपको वैल्यू मिलेगी। यानी कि वो क्या एक सौ बीस रुपये कमाएगा तो 86.25 खर्च करेगा, तो बचाएगा कितना इसका, 100 में से 25, 75.33 रुपीज़ ये सेविंग करेगा। यानी कि सौ रुपये कमाए तो पचहत्तर रुपये खर्च करे तो पच्चीस रुपये बचाए होंगे इसने। अगर इनकम एक सौ बीस रुपये है तो 86.25 रुपीज़ उसने खर्च किए तो कितने बचाए, तैंतीस रुपये पचास पचहत्तर पैसे। ये स्टार्टिंग की सेविंग थी, ये एंडिंग की सेविंग थी, इन दोनों का डिफरेंस जो होगा वो एक्स्ट्रा आएगा, यानी कि डिफरेंस करेंगे तो 8.75 बाय में 25 और इंटू में 100 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 875 बाय में 25। तो इसे 5 से काट लेते हैं, पच्चीस पच्चीस पच्चीस, पाँच एकम पाँच, तीन पाँच सत्ते पैंतीस और पच्चीस पच्चीस पच्चीस, फिर 5 से काटेंगे तो पाँच, पाँच तिया पंद्रह और पच्चीस पच्चीस पच्चीस, यानी कि 35%। जो उसकी सेविंग जो बढ़ेगी वो 35% बढ़ेगी, यानी कि ऑप्शन सी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार फिर देख लेते हैं, 100 इनकम मांगी, पचहत्तर रुपये उसने खर्च कर दिया तो बचा कितना 25। उसकी इनकम 20% यहाँ पर बढ़ी है तो 100 का 20% निकाल के इसमें जोड़ दिया तो 120 इनकम होगी। इसकी 15% बढ़ी है तो इसका 15% निकाल कर और इसी में जोड़ दिया तो 86.25 आया। इन दोनों की इनकम, इन, इसकी इनकम और इसके एक्सपेंडिचर का डिफरेंस निकाला तो इतना 33.75 रुपीज़ की सेविंग हुई। पहले पच्चीस रुपये बचा रहा था, अब तैंतीस रुपये पचहत्तर पैसे बचा रहा है। दोनों का डिफरेंस निकाला तो आठ रुपये पचहत्तर पैसे बढ़ रहे हैं। तो 25 से आठ, एट पॉइंट सेवन फाइव है, इंटू में 100 करेंगे, परसेंटेज निकालने के लिए काटेंगे तो आपका 35% इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।